तो दोस्तों कैसे हो आप सभी, और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Nagraj ki kabra. और आपका स्वागत है चैनल में कॉमिक्स का खजाना। और ये जो कॉमिक है आपने आपके बचपन में ज़रूर पढ़ी होगी, Nagraj ki kabra. तो चलिए अब बचपन की यादों को फिर से ताज़ा कर लेते हैं नागराज के एक और कॉमिक के साथ। कुख्यात वैज्ञानिक प्रो नागमणि ने नागराज का निर्माण आतंकवादी गिरोह के लिए किया। एक ऐसा शस्त्र जो प्रत्येक परिस्थिति का मुकाबला कर सकता था। महाशक्तिशाली नागराज को आतंकवादी गिरोह के सरदार बुलडॉग ने किराए पर प्राप्त कर लिया और नागराज से आसाम में विनाश प्रारंभ करवा दिया। लेकिन एक शक्तिमान योगी महात्मा गोरखनाथ ने नागराज को अपनी गुप्त शक्तियों के बल पर पकड़ लिया। फिर नागराज के मस्तिष्क का ऑपरेशन कर उसे प्रोपाइटर नागमणि के चंगुल से मुक्त कर दिया। तब नागराज नेकी के रास्ते पर निकल पड़ा और उसने कसम खाई कि वह दुनिया के सभी आतंकवादी गिरोहों का सफाया कर देगा। तब आगे पढ़ते, बुलडॉग मेरा पहला शिकार होगा चाहिए क्योंकि उसी ने मुझ पर किराए पर हासिल किया था। आसाम में उसके कई बेगार कैंप है। मुझे सबसे पहले साकू कबीला देखना चाहिए, यहाँ से वही सबसे पास है। नागराज नाग रस्सी की मदद से जंगलों को पार करता साकू कबीले की ओर बढ़ चला और फिर इन्हीं कैंपों से मुझे बुलडॉग के हेडक्वार्टर का भी तो पता चलेगा। एक रात का सफ़र तय करने के बाद नागराज पहुंचा सुबह ही साकू कबीले में। यहाँ मेरे लिए स्वर्णिम सवेरा है जो इन लोगों के लिए तबाही का अंधेरा लेकर आया है। नागराज बस्ती के एक खस्ता हाल में होटल में जा पहुंचा। क्या तुम शेखू को जानते हो? वह इस बस्ती में रहता है। शेखू ठहरो, वहां बैठो। पता नहीं शेखू का नाम सुनकर यह घबरा क्यों गया। उधर होटल मालिक होटल के पिछवाड़े जा पहुंचा। अगर यही वही आदमी हुआ तो मुझे वह दौलत जरूर मिलेगी जो इस पर लगाई गई है। पास ही के एक झोपड़े में वह घुसा। रोमो सुनकर खुश होगा। रोमो, मैं एक अच्छी खबर लेकर आया हूँ। फिर तो मैं सुबह सुबह तुम्हारा मुंह कड़वा जरूर करूँगा। मैंने उस आदमी को पा लिया है जिसकी तुम्हें तलाश थी। मुझे तो हर उस आदमी की तलाश है जो पैसा पैदा कर सके।
किसी दिन यह शराब तुम्हें ले डूबेगी। इसी शराब के कारण तुम्हारी ताकत शेखू से कम पड़ती जा रही है। मेरे दुश्मन शेखू का नाम किस तरह लिया तूने? सवेरे सवेरे भाग जा वरना मैं तेरा गला काट दूंगा। रोमो, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, तुम्हें फिर से ताकतवर देखना चाहता हूँ और तुम भूल रहे हो कि मैं तुम्हारे लिए एक खुशखबरी लेकर आया था। मुझे गुस्सा बहुत आने लगा है। खैर बता, क्या खुशखबरी लेकर आया है तू? बहुत दिनों के बाद एक आदमी शेखू की तलाश में आया है और यह वही आदमी मालूम पड़ता है जिसने मूर्ति लूटी थी और जिसे शेखू तलाश करता फिर रहा था। तुम्हें कैसे यकीन कि यह वही आदमी है? शेखू ने मुझे उसका हुलिया बताया था। उसका कहना था कि उस हुलिया का आदमी कभी भी नजर आए तो तुरंत उसे खबर करके पाँच हजार रुपये इनाम हासिल कर ले। बेवकूफ़, जिस आदमी को शेखू तलाश कर रहा है वह खुद शेखू को तलाश करने उसी की घर में आएगा। मैं इस बारे में कुछ ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन हुलिया वही है, सांप जैसी आंखें उसकी खास पहचान है। मेरा दिल कहना है कि यह वही आदमी है। जरूर वह मूर्ति लेकर आया होगा। इससे पहले कि वह शेखू के संपर्क में आए हम काम कर सकते हैं। सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि यह वही मूर्ति चुराने वाला है या कोई और। तुम उसे शेखू से मिलाने के बहाने झींगागार में ले जाओ, लेकिन याद रहे इस मामले में हमारी पार्टनरशिप फिफ्टी फिफ्टी रहोगी। शराब का खर्चा निकाल कर जो मिलेगा आधा आधा। यह रोमो मर जाएगा लेकिन शराब नहीं छोड़ेगा। होटल मालिक वापस होटल में लौट आया। ए मिस्टर, चलो तुम्हें शेखू से मिलवा देता हूँ। चलो। सचमुच वही है, बिल्कुल यही हुलिया बताया था शेखू ने मुझे। अब तुम इस गार में उतर जाओ, मुझे यहीं से वापस लौटना है। धन्यवाद दोस्त, तुमने मुझे यहाँ तक का रास्ता दिखाया। रोमो, वह झींगागार में उतर चुका है और यह शत प्रतिशत वही वही आदमी है। उसका नाम Nagraj है। हम्म, अब तुम होटल पर मेरा इंतज़ार करो। सबसे पहले मुझे इस गार का रास्ता बंद करना होगा, फिर चोर रास्ते से अंदर जाऊंगा। मेरा बेवकूफ़ दोस्त कालू कहना था कि शराब ने मेरी ताकत छीन ली है, लेकिन अब भी मैं इन चट्टानों को उठा सकता हूँ। अगर मेरा बेवकूफ़ दोस्त मुझे चहाना उठाते देख लेता तो शायद बेहोशी हो जाता। यह पतली दरार अपने शरीर की मांसपेशियों सिकोड़ने की कला जिसे आती है तो वह ऐसे चोर दरवाजे पार कर सकता है। गार में नागराज, नागराज, क्या तुम मेरी आवाज़ सुन पा रहे हो? अगर मेरी आवाज़ सुन पा रहे हो तो जवाब दो। हाँ, मैं तुम्हारी आवाज़ सुन पा रहा हूँ। उसकी आवाज़ तीसरे मोड़ वाली गुफा से आ रही है। इस गार की आवाज़ों का अनुमान सिर्फ मैं ही लगा सकता हूँ। यह आवाज़ गूंजती है, जरा सी आवाज़ पूरे गार में सुनाई पड़ती है और अंदाज लगाना मुश्किल होता है कि आवाज़ कहाँ से आई। हैरान होने की ज़रूरत नहीं है नागराज, मैं ठीक तुम्हारे पीछे खड़ा हूँ। क्या तुम शेखू हो? हाँ, मैं ही शेखू हूँ। मूर्ति कहाँ है नागराज? पहले मैं तुम्हारी पहचान करूँगा कि तुम शेखू ही हो या कोई और। अपनी दाई हथेली दिखाओ तो। तुम शेखू नहीं हो। बुलडॉग के सभी क्षेत्रीय सरदारों के हाई हाथ में एक चिन्ह गुदा होता है, वह तुम्हारी हथेली पर नहीं है। यह रही मेरी हथेली का निशान। मैं मास्टर रोमो हूँ। रोमो जो इस दुनिया में सिर्फ एक है और अकेला है जिसके पूर पुरखे ताकत की पूजा करते थे और जो मुझे विरासत में मिली है। मार्शल आर्ट्स में इस इसे मंकी ब्लो कहते हैं नागराज। तो दोस्तों ये वाला पार्ट यहीं तक था और अगले पार्ट के लिए प्लीज़ आप इंतज़ार कीजिएगा, वो भी बहुत ही जल्द अपलोड हो जाएगा। और प्लीज़ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियोस को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।